Welcome back to Crew. और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आप कैसे अपने वर्ड डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट कर सकते हो pdf में, और वो भी ऑफलाइन, सिर्फ अपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या फिर आपके कंप्यूटर में बहुत पहले से ही वर्ड पैड होता है। अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नहीं है और वर्ड पैड भी है तो भी आप उसे कन्वर्ट कर सकते हो pdf डॉक्यूमेंट में। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, मैं यहाँ पास हूँ अपने लैपटॉप स्क्रीन में और सबसे पहले तो मैं यहाँ पास एक वर्ड डॉक्यूमेंट क्रिएट करूँगा। तो मैं आ जाता हूँ अपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। देन मैं यहाँ पास क्रिएट करने वाला हूँ एक वर्ड डॉक्यूमेंट। सो मैं, मैं यहाँ आ गया हूँ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। देन मैं यहाँ पास आ जाऊँगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2010 और ये मेरा 2010 का वर्जन है। सो, सबसे पहले तो मैं क्रिएट कर लेता हूँ एक वर्ड डॉक्यूमेंट, क्योंकि मेरे पास कोई वर्ड डॉक्यूमेंट नहीं है और मैं इसमें नॉर्मली लिख लेता हूँ कुछ भी। हे, चलो स्पेलिंग छोड़ा जाए, इट्स अनस, और मैं बस इतना ही लिखता हूँ। आप लोग का एक पेज होगा, दो पेज होगा, कितना ही पेज होगा, फ़र्क नहीं पड़ता है। सो, मैं इसे हे इट्स अनस से अभी सेव कर देता हूँ डेस्कटॉप पर, और मैं इसे सेव कर देता हूँ अनस, और मैं इसे अगर सेव करूँगा तो ये अनस डॉट और वर्ड का जो भी फॉर्मेट होता है उसमें ये सेव हो जाएगा। सो, मैं यहाँ पर चेक करता हूँ प्रॉपर्टीज़ का, जो ये सेव हो चुका है और ये .docx के फॉर्मेट में सेव हो गया है, जो कि एक वर्ड का फॉर्मेट है। अब अगर मुझे इसे चेंज करना है तो मैं इसे ओपन विथ कर सकता हूँ। यहाँ पास आप ओपन विथ करें, देन आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से भी इसे चेंज कर सकते हैं। और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, वर्ड पैड रहता है बहुत पहले से इंस्टॉल्ड, आप उससे भी कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पर सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से ही कर देता हूँ। सो, मैं यहाँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से इसे खोल लेता हूँ वापस अनस डॉट डी ओ सी एक्स को। देन ये मेरा डॉक्यूमेंट खुल चुका है और अब मैं यहाँ पास आऊँगा फाइल्स में। फाइल्स में आने के बाद मुझे एक ऑप्शन दिखेगा प्रिंट नाम का। देन मैं यहाँ पास प्रिंट में आ जाऊँगा और प्रिंट में आने के बाद यहाँ पास मुझे सीधा दिख जाएगा Microsoft print to PDF. So मैं यहाँ इसी पे क्लिक कर दूंगा और ये, अ, बाय डिफ़ॉल्ट यही सेलेक्ट होता है और देन मैं यहाँ पास प्रिंट कर दूंगा। सो प्रिंट का ऑप्शन यहाँ पास है। सो मैं इसे प्रिंट पे अब क्लिक कर देता हूँ और ये अब हमारा प्रिंट हो जाएगा। देन मुझे यहाँ पास पूछेगा कहाँ पास, तो मैं यहाँ डेस्कटॉप पे ही अनस टू नाम से सेव कर देता हूँ, अनस टू। और अगर मैं इसे अब सेव करता हूँ, देन मैं वापस इसे क्लोज करके अगर डॉक डेस्कटॉप पे आऊँगा, सो यहाँ पास आ चुका है मेरा अनस टू नाम का। और अगर मैं इसका फॉर्मेट दिखाऊं तो ये .pdf में हो चुका है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। सो अनस टू डॉट pdf यहाँ पास हो चुका है। सो इस तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से। और अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नहीं भी है सो भी आप इसे ओपन विथ कर लें वर्ड पैड से, जो कि बहुत पहले से ही इंस्टॉल होता है।
देन मैं यहाँ पास आ जाऊँगा वर्ड पैड में और इसे वर्ड पैड से ओपन कर लूँगा और स्टेप्स वही एकदम सेम रहेंगे। मैं यहाँ पास फिर से अपने फाइल्स में आऊँगा, देन मैं यहाँ पास प्रिंट में आऊँगा। प्रिंट में आने के बाद मैं यहाँ पास प्रिंट में आ जाता हूँ नॉर्मली। देन मुझे वह यहाँ पास माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू pdf दिखेगा और मैं इसे नॉर्मली प्रिंट कर दूंगा। प्रिंट करने के बाद ये मेरा ब्राउज पूछेगा और मैं यहाँ पास अनस थ्री नाम से कर देता हूँ और ये Anas three dot P D F नाम से ऑटोमेटिकली सेव हो गया है मेरे डेस्कटॉप स्क्रीन पर। और मैं इसकी आपको प्रॉपर्टीज़ भी दिखा देता हूँ। देन यहाँ पास अगर मैं प्रॉपर्टीज़ की बात करूँ, डिटेल्स में आ जाऊँ, देन ये हमारा details Anas three dot P D F नाम से हो चुका है। यहाँ पास आप लोग इसे एक्सटेंशन देख सकते हैं, Anas three dot P D F से हो चुका है। सो इसी तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हैं अपने डॉट docx मतलब के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के डॉक्यूमेंट्स को डॉट pdf जो कि pdf का फॉर्मेट है। So thank you guys for watching this video. Hit like if you learn something और शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.